So welcome back to JPR दोस्तों, अगर आप फ्रेशर हैं और इंडिया नहीं वर्ल्ड की टॉप एमएनसी कंपनी accenture जैसी बड़ी कंपनी के अंदर अपने करियर को बिल्ड करना चाहते हैं तो yes it is a perfect and golden opportunity. यहाँ पे accenture फ्रेशर कैंडिडेट को मौका दे रही है इनके बैक एंड ऑपरेशन को ज्वाइन करने का, जहाँ पे आपका सैलरी पैकेज अगर मैं मंथली बात करूँ मोर देन थर्टी फाइव थाउजेंड रहेगा। अब देखिए सैलरी एचआर ने डिस्क्लोज नहीं करी है, पर जर्नलिस्ट टाइप की प्रोफाइल पे accenture जैसी कंपनी के अंदर आपका अप्रॉक्सीमेटली सैलरी पैकेज थर्टी फाइव थाउजेंड रहता है। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करा कि आप बड़ी प्रोफाइल, बड़ी कंपनीज पे जॉब लेके आइए जहाँ पे जॉब की सिक्योरिटी होती है और जब कभी आप जॉब को अप्लाई करें तो आपको हमेशा एचआर के एंड से रिवर्ट बैक आए, हमेशा कंपनी आपको रिवर्ट बैक करके बताएँ कि आपका सिलेक्शन हुआ या आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो जब आप accenture में अप्लाई करेंगे तो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट रहेगा कि अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा या आपकी प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड नहीं हो रही तो वो भी आपको अपडेट मिलेगी, या अगर आप असेसमेंट टेस्ट में फेल होते हैं तो वहाँ पे भी आपको अपडेट किया जाएगा। तो आपका पूरा का पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे ट्रांसपेरेंट होने वाला है। तो अगर आप करियर को बिल्ड करना चाहते हैं, आप फ्रेशर हैं, तो accenture को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी वीडियो के अंदर डिटेल में मैं आपको बताऊंगा क्या प्रोफाइल है, क्या यहाँ पे क्वालिफिकेशन है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी, किन स्किल्स की डिमांड करी गई है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने उस फ्रेंड के साथ जो अनएम्प्लॉयड है, जिसको नीड है एक जॉब की। तो चलिए आपकी लाइक के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पे क्लिक करिए और ऑफिशियली वेबसाइट पे विजिट करिए accenture डॉट कॉम करियर पे, जहां पे आपको ये लिंक से डायरेक्टली पेज ओपन होगा। Order to cash operation new associate की जॉब है। न्यू एसोसिएट्स जो आगे ये बिल्कुल लिखा हुआ है, ये आपकी डेजिग्नेशन है जो कि प्राइमरी बिल्कुल बेसिक डेजिग्नेशन होती है, एसोसिएट, फिर सीनियर एसोसिएट, फिर आपके टीम लीडर, फिर असिस्टेंट मैनेजर एंड मैनेजर आते हैं। तो बिल्कुल बेसिक प्रोफाइल पे तभी फ्रेशर को यहाँ पे अप्लाई करने का मौका मिल रहा है। और ऑर्डर टू कैश ऑपरेशन आपकी वर्क प्रोफाइल है, क्लियर हो रहा है, जिस पे आप काम करेंगे। तो आप बैक एंड ऑपरेशन में काम करेंगे, जहां पे आपके पास लैपटॉप, डेस्कटॉप रहेगा, जिसके थ्रू आप सारे यहाँ पे बैक एंड के ऑपरेशन को समझेंगे। और ऑर्डर टू कैश तो स्लाइटली ये टर्म अकाउंट से रिलेटेड है, तो अगर आपको अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन है तो काफ़ी अच्छी आपके लिए अपॉर्चुनिटी होने वाली है। जहां पे हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें पता चलेगा फुल टाइम जॉब है, गुरुग्राम इसकी लोकेशन है। अप्लाई नाउ पे आप क्लिक करके यहाँ से अप्लाई करेंगे। बट वेट, पहले आप जेडी जॉब के डिस्क्रिप्शन को समझिए, जहां पे आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले स्किल रिक्वायर्ड, क्या स्किल्स की रिक्वायरमेंट है। ऑर्डर टू कैश के अंदर कलेक्शन प्रोसेसिंग आपकी रहेगी और ये collection processing it's a account part. अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में अकाउंट्स पढ़ी है या आपकी क्वालिफिकेशन बीकॉम है तो yes you are the perfect and suitable candidate. तो अभी तक आपको सुनने में आ रहा था कोडिंग कर लो, प्रोग्रामिंग सीख लो, बीटेक कर लो तो मार्केट में जॉब है, बट आज इस वीडियो के बाद आप बोल सकते हैं बीकॉम वालों के लिए भी जॉब है।
अगर आपको सही डायरेक्शन मिलती है, और आपको इस चैनल पे हमेशा परफेक्ट डायरेक्शन मिलेगी। यहाँ पे एक्सपीरियंस की बात करें जीरो टू वन है, मतलब फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, और if you have some experience three months six months तो भी आप इस जॉब को अप्लाई कर पाएंगे। देन आफ्टर यहाँ पे accenture के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से लोग इससे कनेक्टेड हैं, 120 से ज़्यादा सिटीज़ में ये काम करते हैं। Then after what would you do, मतलब आप क्या करेंगे, तो हल्का सा मैं स्लाइटली आपको गाइड कर देता हूँ। You will be align with our finance operation vertical, तो इनको लाइनअप, आपको लाइनअप किया जाएगा जो फाइनेंस वर्टिकल ऑपरेटर हैं इनके, उससे रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड, जहां पे and you will be helping us to determine financial outcome by collecting operation data reports. तो बेसिकली आप यहाँ पे डेटा और रिपोर्ट्स को पढ़ोगे जो कि फाइनेंस से रिलेटेड है, उसमें आप हेल्प आउट करोगे इनका। तो अब कंपनीज की बैलेंस शीट पढ़ना, फाइनेंस पढ़ना, इन्वेस्टमेंट देखना, कितना कैश आ रहा है, कितना कैश फ्लो है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपकी रहेंगी। उनकी रिपोर्ट्स को अच्छे से अरेंज करना और सारा बैकएंड से रिलेटेड वर्क, ऑपरेशन से रिलेटेड वर्क आपका होने वाला है। क्लियर हो रहा है? अब मैं इसको आप सारा चाहें तो खुद से पढ़ सकते हैं, मैं थोड़ा सा डाउनग्रेड पे आता हूँ और यहाँ पे फोकस करता हूँ what are we looking for, मतलब ये क्या देख रहे हैं। अगर किसी कंपनी में कोई जॉब निकली है तो एक एचआर की भी एक्सपेक्टेशन होती है कि यार मुझे ऐसा कैंडिडेट चाहिए। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन सुनते हैं। सबसे पहला आपका ओटीसी कलेक्शन प्रोसेसिंग रहेगा, क्लियर है। सेकंड आपका अकाउंट मैनेजमेंट रहेगा, तो अकाउंट को मैनेज करने वाला भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेगी और आपको आना चाहिए। क्रेडिट मैनेजमेंट आना चाहिए एंड असाइनमेंट फाइनेंस स्ट्रैटेजीज बनाना आपको आना चाहिए, फ्लेक्सिबल होने चाहिए, adaptability to perform under pressure, तो जब कभी प्रेशर वाला वर्क आए तो तब भी आप काम कर पाएँ। उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स होने चाहिए जो सबसे ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। देन आफ्टर आपका डिटेल ओरिएंटेशन, छोटी-छोटी चीज़ों को नोटिस करने वाला, ability to establish strong client relationship, तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए जिससे एक अच्छा क्लाइंट बॉन्ड आप बना सकें। तो फाइनेंस के रिलेटेड नॉलेज, अच्छे बॉन्ड बनाना, प्रॉब्लम सॉल्विंग करना, एनालिटिक्स स्किल्स आपके हो गए, तो ये सारे स्किल्स अगर आपके पास हैं तो इन सभी स्किल्स को मेंशन करना अपने सीवी रिज्यूमे में, जिससे आपके सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाएं। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं और आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, यहाँ पे सिर्फ मैं जॉब नहीं बताता, यहाँ पे मैं आपका करियर भी बिल्ड करता हूँ। और करियर अगर बिल्ड कर रहे हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें हमें शेयर करनी होगी, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो आपकी लाइफ को डायनेमिक चेंज कर सकती है, वो है आपका सिलेक्शन प्रोसीजर का पार्ट। जब कभी आप जॉब देखते हैं, जेडी समझते हैं, उसके बाद आप कूद जाते हैं अप्लाई करने के लिए, पर जब आप जंप कर रहे हैं, कूद रहे हैं एकदम अप्लाई करने के लिए, कुछ चीज़ें समझें। हर जॉब, हर पर्टिकुलर डेजिग्नेशन, हर कैंडिडेट के लिए नहीं बनी है। आपको सबसे पहले खुद को एनालाइज करना है, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या स्किल सेट है, और उसके अकॉर्डिंग मैं कहाँ पे अप्लाई करूँ। उसके अकॉर्डिंग आप सीवी में चेंज करेंगे। अगर आपने सीवी में ये सारे स्किल्स मेंशन नहीं कर रखे, आपने नहीं लिखा फाइनेंस वर्ड ही नहीं लिखा अपने सीवी के अंदर, आपने नहीं लिखा यहाँ पे कलेक्शन प्रोसेसिंग, आपने नहीं लिखा अकाउंट मैनेजमेंट, तो आपका सिलेक्शन इस जॉब में कोई नहीं करवा सकता।
आपका सिलेक्शन होगा नहीं और एकदम से कमेंट सेक्शन में लिख के आएंगे सर जॉब अप्लाई करी कोई रिवर्ट बैक नहीं आता, आज तक जॉब नहीं लगी, एक साल से फॉलो कर रहा हूँ, दो साल से फॉलो कर रहा हूँ। तो सर आपकी जॉब कभी लगेगी भी नहीं, क्योंकि आप डिजर्विंग कैंडिडेट नहीं है। यहाँ पे मैं जॉब नहीं बांट रहा हूँ, यहाँ पे मैं आपके करियर को बिल्ड कर रहा हूँ। तो अगर आपका करियर मैं बिल्ड कर रहा हूँ तो कुछ टिप्स दे रहा हूँ, उनको फॉलो करिए। हर पर्टिकुलर प्रोफाइल के लिए आपको अपना सीवी को अपडेट करना है और उस सीवी में अपडेट में आपके सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होंगे आपके स्किल्स, जिसमें आपका कीवर्ड आएगा। और ये कीवर्ड कौन सा होता है? जो जेडी जॉब के डिस्क्रिप्शन में होता है। तो जॉब के डिस्क्रिप्शन को समझिए, अपने रिज्यूमे को बिल्ड करिए, दोनों को मैच करिए, तब आपका रिज्यूमे बनेगा ATS, application tracking system friendly. तब आपको एचआर यहाँ पे कॉल करेगा या मेल करेगा, तब आपके यहाँ पे इंटरव्यूज होंगे। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है update your CV, update your skills according to JD, तभी आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। समझदार को इशारा काफी, समझ चुके हो तो सीवी अपडेट करके अप्लाई करना, जल्दबाजी में मत जाना। देन आफ्टर यहाँ पे रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जो ऑलरेडी मैं ऊपर शेयर कर चुका हूँ, फिर भी आपको बता देता हूँ। In this role you are the required to solve routine problem, जो डेली की प्रॉब्लम होती है उनको रिजॉल्व करना है आपको, largely through prudent and the referral to general guidelines, जो कि जनरल गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। Your primary interaction is with your own team and your direct supervisor. तो आप टीम के साथ काम करेंगे तो मस्ट है कि आप एक टीम प्लेयर होने चाहिए। Then after in this role you will be given detail instruction on the task. तो इस रोल के अंदर जो भी आपको टास्क मिलेंगे, असाइन होंगे, उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपको बताई जाएगी, डिटेल के अंदर आपको गाइडलाइंस मिलेगी, उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना है। तो ये बताना चाह रहा है कि आपकी प्रॉपर ट्रेनिंग होगी और उसके अकॉर्डिंग ही आपको काम करना है। तो ज़्यादा मत सोचना यार मुझे काम नहीं आता, इतने सारे स्किल्स की डिमांड कर रहे हैं, आपको सिखाएंगे भी, पर सीखने के लिए जो मैंडेटरी स्किल्स हैं वो जरूर बिल्ड करना, सीवी में अपडेट करना और देन आफ्टर इस जॉब को अप्लाई करना। Apply button top of the part पे ही है, जस्ट क्लिक करना है। अपनी प्रोफाइल को आपको कंप्लीट करना है, जिसपे आपको mail ID, contact number, CV वगैरह सब आपके रहेंगे, सब आप यहाँ पे प्रोफाइल को अपनी अपडेट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसके बाद कोई भी अगर आपको इन बिटवीन डिफिकल्टी आए तो यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मुझसे पूछना, डेफिनेटली मैं आपको इसमें हेल्प आउट करूंगा। तो अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। और अगर आप ऑलरेडी आ चुके हैं तो आपको साइन इन करना है। तो जो भी आपके लिए बेटर है आप वो देख सकते हो, स्टार्ट एप्लीकेशन आपका हो जाएगा। और अब इस चैनल को यार प्लीज़ सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी तरीके से रेगुलर अपडेट आपको चैनल पे मिलेगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट में, पर till then keep learning, keep growing and keep watching JBR.